दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100+ वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास 6 के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu economics school download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। बच्चों के लिए UGC NET का पूरा का पूरा सिलेबस कवर करा रहे हैं सिस्टमेटिकल तरीके से। तो अब हम आपको international trade economics का पहला लेसन जो है वो आपको स्टार्ट करा रहे हैं, जिसका नाम है international trade basics concept and analysis tool. तो इस वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन कौन से टॉपिक्स है जो आपको कवर करने चाहिए। इसके नोट्स भी बच्चों जो हमारे पास है वो भी आपको हमारी एप्लीकेशन Vishnu economics school में मिल जाएंगे। तो देखिए, ये हमारा टॉपिक है जिसके बारे में हम आपसे बात कर रहे थे। तो आपको क्या क्या पढ़ना है इसके अंदर, बेसिकली हम आपको ये भी इस वीडियो में बता रहे हैं। ये international trade economics के हमारे नोट्स हैं और आप हमारी application Vishnu economics school download करने के बाद इनको एक्सेस भी कर सकते हो। तो पहला चैप्टर का नाम है international trade basic concept and analysis. तो इसके अंदर हमने सबसे पहले आपको बताया कि इंटर रीजनल और इंटरनेशनल और डोमेस्टिक ट्रेड में क्या अंतर है। इसके अलावा बेसिस ऑफ international trade क्या है, यानी कि आखिरकार international trade किस किस कारण से होता है, कौन कौन से बेसिस हैं जिसकी वजह से international trade होता है, वो भी हमने आपसे डिस्कस किया हुआ है। इसके अलावा फैक्टर अफेक्टिंग international trade, यानी कि कौन कौन से फैक्टर है जो डिसाइड करते हैं कि international trade होगा कि नहीं होगा, इसके ऊपर हमने वीडियो बनाई हुई है। और ये सारे के सारे कंसेप्ट आपको मिल जाएंगे बच्चों हमारी एप्लीकेशन के थ्रू भी और यूट्यूब के माध्यम से भी। Argument of favouring separate theory of international trade, यानी कि आखिरकार हमें international trade की अलग से थ्योरी बनाने की आवश्यकता क्यों महसूस हुई, इसके बारे में भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया हुआ है वीडियो के माध्यम से। इसके अलावा एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है international trade के, बेसिकली यही आपको इस वाले लेसन में पढ़ना है, इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा है नहीं इसमें। तो अगर आप ये सब कवर कर लोगे तो आपका लेसन नंबर 1 कवर हो जाएगा। अपने बच्चों मैं भी ये भी बता देता हूँ कि हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से हम आपको ये सारा का सारा कंटेंट प्रोवाइड कराएंगे, जिसमें आपको वीडियो के अलावा टेस्ट सीरीज, इसके अलावा पीडीएफ नोट्स और बुक्स के माध्यम से आपको मिलेगा। तो अगर आपको मान लीजिए हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है तो आप एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लें, और ये नोट्स भी वहाँ पे डाउनलोडेबल हैं। स्टडी मटेरियल का ऑप्शन आएगा वहाँ पे आप नोट्स जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। मोबाइल फ़ोन में ही आएगा, लैपटॉप से अगर आप लॉगिन करोगे तो नहीं आएगा, मैं आपको पहले बता देता हूँ। अगर आप मोबाइल फ़ोन से लॉगिन करोगे तो आपको नोट्स डाउनलोडेबल हैं। तो बच्चों मैं इस वीडियो में इतना ही करा रहा हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको लेसन नंबर 1 के बारे में आइडिया हो गया होगा। लेसन नंबर 1 हम आगे कंटिन्यू भी करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.